Hello Friends, मैं निरंजन और आप सभी का अपने इस YouTube channel online study zone में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग डेली मोस्ट इंपॉर्टेंट 15 question के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आने वाले एसएससी, railway, group d और आरपीएफ के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये हमारा पार्ट 4 है और इस वीडियो में हम लोग टोटल 15 question के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें आपका मैथमेटिक्स के 3 क्वेश्चन, रीजनिंग के 3 क्वेश्चन, gk gs के 6 क्वेश्चन और करंट अफेयर्स के 3 क्वेश्चन इसमें इंक्लूड रहेंगे। और ये सभी क्वेश्चन जो होंगे आपके लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिए और अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ रेड कलर के बटन पर क्लिक करके जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में नोटिफिकेशन बेल को तो ऑन करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि जब तक नोटिफिकेशन बेल ऑन नहीं रहेगा तब तक हमारे द्वारा डाली गई डेली नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगी। तो नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन रखें। और आप हमें पर्सनली कोई चीज़ पूछना चाहते हैं या फिर किसी प्रकार की हेल्प चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। ये हमारा प्रोफाइल आईडी है निरंजन डॉट निकी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज का मैथ का प्रश्न इस प्रकार रहेगा कि अट्ठारह हज़ार दो सौ रुपये को एक्स वाई जेड के में one by three ratio one by four ratio one by two ratio के अनुपात में विभाजित किया जाता है, तो एक्स का हिस्सा रुपए में क्या होगा। ठीक है, एक्स का हिस्सा पूछा जा रहा है कि रुपए में क्या होगा। तो इस प्रकार के प्रश्नों को सबसे पहले हम लोग को जो कि रेशियो में तोड़ना होता है। इस प्रकार के रेशियो में लाने के लिए क्या करेंगे, जो कि प्रश्न अगर इस प्रकार दिया हो तो सबसे पहले नीचे का एलसीएम लेते हैं। तो एलसीएम लेंगे तो ये 12 होगा और इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपका ऊपर में रेशियो 4 रेशियो 3 रेशियो 6 के रेशियो में बनेगा और यही आपका ओरिजिनल रेशियो बनता है 4 रेशियो 3 रेशियो 6। जो 12 नीचे बचता है इसका हम लोग कोई मतलब नहीं रखता, सिर्फ ऊपर वाले को हम लोग को ध्यान में रखना होता है जो ऊपर में आया, और इसी रेशियो के अनुसार हम लोग को इस रुपये को डिवाइड करना होता है। तो यहाँ पर ये एक्स का वैल्यू हो गया, ये वाई हो गया और ये आपका जेड हो गया। तो हमें यहाँ एक्स का वैल्यू पूछा जा रहा है, एक्स का हिस्सा रुपए में कितना होगा। तो एक्स का हिस्सा निकालने के लिए क्या करेंगे कि टोटल रुपए को 4, जो कि एक्स का हिस्सा है 4, और कुल जो आपका आएगा ये टोटल रेशियो अगर हम लोग ऐड करेंगे तो आपका ये 13 आएगा, जो कि 18,200 गुने चार बाई थ्री अगर करेंगे तो आपका एक्स का वैल्यू निकल जाएगा। इसको कैलकुलेट करने के बाद आपका 5600 आएगा। ठीक है, मैं आपको जूमिंग हटा कर दिखाता हूँ। देखिए इसका जो आया है 5600। ठीक है, तो इसका राइट आंसर 5600 होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सॉरी नेक्स्ट प्रश्न आपका इस प्रकार बनेगा कि यदि एक घन यानी कि क्यूब की भुजा को 10% से बढ़ाया जाता है तो उसके आयतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। ठीक है, तो यानी कि किसी एक घन की भुजा जो है उसको 10% अगर बढ़ाया जाता है तो जो नया आयतन बनेगा उसमें पुराने आयतन की तुलना में कितना वृद्धि होगी। तो ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार है, आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके बिना देखे बना सकते हैं। ठीक है, चलिए हम बनाते हैं कैसे। तो सबसे पहले आपको मानना होगा कि कोई जो साइड है वो मान लीजिए कि 10 है। ठीक है, भुजा आप 10 है और इसका क्यूबिंग करेंगे क्योंकि आयतन में हमको वृद्धि करना है तो इसका वॉल्यूम लोग निकालेंगे। तो क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है कि क्यूब हो जाता है। तो हम लोग उसको आयतन का यानी आयतन निकालने के लिए क्या करेंगे कि साइड का क्यूब करेंगे। तो एक अगर 10 का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा, एक हज़ार। सॉरी यहाँ पर आपका जो नहीं दिख रहा है वीडियो में छोटा हो गया, उधर पेज थोड़ा लंबा हो गया जिसकी वजह से दिख नहीं रहा है। यहाँ पर एक हज़ार मैंने लिखा है, ठीक है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एक हज़ार लिखा अंदर में। अब बात करें कि दस हज़ार दस परसेंट बढ़ाने पर नया भुजा क्या बनेगा, तो ये ग्यारह आएगा। कैसे आएगा, दस मान लीजिए पहले से आपका पास जो साइड था उसमें आपका दस परसेंट की वृद्धि हो रही है, यानी कि दस एक सौ दस और बटा में हंड्रेड, और इस जीरो से जीरो कटने के बाद क्या बचेगा आपका इलेवन। तो ये आपका नया साइड बनेगा। और इसका क्यूब करने के बाद इसका अगर वैल्यू निकालते हैं तो एक ही होता है साइड का क्यूब, तो साइड का क्यूब करेंगे तो ग्यारह का क्यूब होता है तेरह इकतीस। अब देखेंगे दोनों में रेशियो सॉरी दोनों में डिफरेंसेस कितना आया, तो जो नया आया वो तेरह इकतीस और पुराना वाला था एक हज़ार, तो दोनों में डिफरेंसेस कितना आ रहा है आपका तेरह तीन सौ इकतीस का। और इसका अगर परसेंट में तोड़ें तो निकाल सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट इतना पर ही ऑप्शन चेक कर सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन आपका मैच कर रहा है। तो ऑप्शन आप देखिए डी जो कि आपका तीन सौ इकतीस है लेकिन तैंतीस पॉइंट वन, तो आपका इस ऑप्शन से मैच कर रहा है, लेकिन आपको परसेंट में तोड़ना था इसलिए परसेंट में कैसे तोड़ेंगे, तो टोटल जितना आपका आया और बटा में पुराना वाला एक हज़ार था, ठीक है, तो हमेशा बटा में पुराना वाला ही रखेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से क्योंकि परसेंट में हम लोग तोड़ रहे हैं, ओके। और इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपका तैंतीस पॉइंट वन आएगा जो कि ऑप्शन डी है आपका राइट आंसर, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये क्लियर हो गई होगी। तो आगे आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका इस प्रकार है कि एक राशि साधारण ब्याज में तीन वर्ष में बाईस सौ छियासी रुपया हो जाती है तथा चार वर्ष में बारह सौ सॉरी चौबीस सौ अड़तालीस रुपया हो जाता है, तो ब्याज का वार्षिक दर यानी कि परसेंट में क्या है, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को बनाने के लिए सबसे पहले ये समझना होता है कि जो तीन वर्षों में बाईस सौ छियासी हो जाता है तो ये क्या है। आपको ध्यान रखना, अगर भी कभी भी कहे इस प्रकार के प्रश्न हो जाती है तो ये आपका मिश्रधन होता है यानी कि अमाउंट होता है, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं कि तीन वर्ष का जब अमाउंट आपको दिया है और चार वर्ष का अमाउंट यहाँ पर दिया है, तो एक वर्ष का हम लोग जब इन दोनों का डिफरेंसेस करते हैं, यानी कि अगर दोनों में बड़े वाले में छोटे घटाते हैं तो हमारा एक वर्ष का ब्याज निकलता है। ये यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि हमेशा ये एक ज़्यादा एक का डिफरेंस होता है, यानी कि ये तीन है तो ये चार होगा, पाँच रहेगा तो छः होगा, उस तरह का अगर एक वर्ष का यहाँ पर हम लोग डिफरेंस निकालते हैं तो हमारे एक वर्ष का ब्याज निकलता है, ओके। इस एक वर्ष का ऐसा ही निकला तो एक वर्ष का एस आई जब एक सौ बासठ रुपये निकला तो तीन वर्ष का ब्याज कितना होगा, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार सौ छियासी रुपये आपका हुआ ये तीन वर्ष का ब्याज, ठीक है। जब आपका तीन वर्ष का ब्याज चार सौ छियासी रुपया हो गया और तीन वर्ष का जो आपका मिश्रधन यहाँ पर दिया था बाईस सौ छियासी रुपये, तो यहाँ पर हम निकाल सकते हैं कि आपका कितना हुआ इसका टोटल जो कि मिश्रधन सॉरी मूलधन यानी कि पी प्रिंसिपल कितना हुआ, तो बारह सौ छियासी में से अगर चार सौ छियासी अगर डिफरेंस करते हैं तो आपका अट्ठारह सौ आएगा, जो कि वीडियो के नीचे सॉरी पेज थोड़ा लंबा हो गया इसकी वजह से नहीं दिख रहा है यहाँ पर अट्ठारह सौ। आप यहाँ देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पी आपका अट्ठारह सौ लिखा हुआ है, ठीक है। अगर इसको आप डिफरेंस करके देख सकते हैं आप अट्ठारह सौ आएगा। उसके बाद जब पी आपका निकल गया, हमसे प्रश्न में पूछा रहा है कि आपका रेट निकालना है, तो रेट निकालने के लिए क्या करेंगे कि एस आई बराबर आपको फॉर्मूला पता होगा ये कि पी पी आर टी बटा में सौ, तो यहाँ पर आपका एस आई आपका निकला है तीन वर्ष का, ठीक है, तीन वर्ष का ब्याज आपका निकल गया है चार सौ छियासी, ओके। और आपका पी आपका मैंने यहाँ पर बताया कि आपको पी जो कि यहाँ पर डिफरेंस करने के बाद आपका निकला है अट्ठारह सौ। उसके बाद आर का वैल्यू हमको निकालना है और तीन वर्ष टी यानी कि तीन वर्ष, क्योंकि तीन वर्ष पर ही हम लोग काम कर रहे हैं, यहाँ पर तीन वर्ष का ही हम लोग ब्याज निकालें तो तीन वर्ष पे काम करेंगे। और यहाँ पर इसको कैलकुलेट करने के बाद आपका आर बराबर नौ आएगा, ठीक है। तो आर ये हमारा राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। तो आई होप कि आपको ये अच्छे से क्लियर हो गई होगी कैसे इसको कैलकुलेट करते हैं, ओके। अब बात कर लेते हैं रीजनिंग के प्रश्न की, जो कि आपका इस प्रकार है आज के रीजनिंग का प्रश्न, ठीक है। तो सबसे पहले क्या कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों से संबंधित युग्म को चुनिए, यानी कि संबंधित युग्म चुनना है। जैसे कि अगर पहला पृष्ठ सॉरी पुस्तक और पृष्ठ का जो कि दिया है तो आप लोगों को बताना है कि यहाँ और यहाँ पर क्या होगा दिए गए ऑप्शन के अनुसार। तो ऑप्शन किस प्रकार है देखिए, जब पुस्तक और पृष्ठ को बनाया गया है तो अब इसको सोचना होगा कि कैसे किया गया है पुस्तक और पृष्ठ। तो देखिए पुस्तक क्या होता है कि पृष्ठ से मिलकर के बना होता है, यानी कि बिना पृष्ठ के पुस्तक नहीं हो सकता। बिना पृष्ठ का मतलब पन्ना, तो बिना पन्ना का कोई पुस्तक नहीं हो सकता। तो उसी तरह हम लोग ऑप्शन में चूज़ करेंगे कि क्या होगा। लेखक लिखना, ये तो कुछ ज़्यादा मैच नहीं करता। और उसी तरह अगर इसको बात करें कि कलम और लिखना, तो ये भी कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है। और तीसरा देखते हैं कार और पहिया, यानी कि बिना पहिए का कार नहीं हो सकता है, पॉसिबल नहीं है। जिस तरह से बिना जो कि बिना पेज का कोई पुस्तक का कोई मोल नहीं रह सकता, उसी तरह बिना पहिए का कार का कोई वैल्यू नहीं होगा। उसी तरह से ये ऑप्शन आपका राइट होगा, ठीक है, इसका option right C answer right है, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट जो रीजनिंग का प्रश्न इस प्रकार है आपका कि सभी केक पेस्ट्री होती है और कुछ ब्रेड जो कि केक होती है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को बहुत ही अच्छे से समझना होता है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग को क्या पढ़ना होगा कि यहाँ पर देखिए केक इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले हमको करना होगा कि मान लीजिए कि ब्रेड, ठीक है, कि यहाँ पर बोल रहा है कि कुछ ब्रेड जो है कि केक है, तो जान लीजिए कि ये ब्रेड है, ठीक है। तो कुछ ब्रेड यानी कि ब्रेड का कुछ हिस्सा केक है, ओके। और आगे कह रहा है वो प्रश्न ऊपर वाले में कि सभी केक जो है पेस्ट्री है, तो मान लीजिए कि सभी केक यहाँ से ये पूरा हो जाएगा, सभी केक जो है कि पेस्ट्री हो गई, पूरा ये केक था और ये आपका पेस्ट्री बन गई, ओके। अब निष्कर्ष देखेंगे निष्कर्ष में क्या कह रहा है कि कोई भी पेस्ट्री ब्रेड नहीं है, ठीक है। तो कह रहा है कि कोई भी पेस्ट्री, ये आपका पेस्ट्री है और ये कह रहा है कि ब्रेड नहीं है। भाई हमारा तो केक हुआ था, पेस्ट्री बना था और ब्रेड की जो कुछ हिस्सा था वो पेस्ट्री बन गया, लेकिन पेस्ट्री ब्रेड नहीं बना था, तो ये ऑप्शन गलत है। ओके, यानी कि ये निष्कर्ष सही नहीं निकल रहा है। अगला बात कर रहे हैं कि कुछ ब्रेड जो है कि पेस्ट्री होती है, तो बात सही है कि कुछ जो ब्रेड है यहाँ से कुछ हिस्सा जो कि पेस्ट्री बन जा रहा है, तो ये राइट है। तो अगर यहाँ से निष्कर्ष देखना हो तो ऑप्शन बी हमारा राइट होगा, ठीक है। यहाँ से अगर देखें तो ऑप्शन आपका बी, केवल निष्कर्ष दो सही है। ओके, तो इस प्रकार के प्रश्नों को आप इसी तरह से समझकर बनाने की कोशिश करें, गलती नहीं होगी। ओके, अब बात कर लेते हैं gk के प्रश्नों की। सॉरी, एक प्रश्न और है आपका जो छठा प्रश्न है जो रीजनिंग से रिलेटेड है। ओके, यहाँ पर ये प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में लुप्त अंक, यानी कि यहाँ पर जो आपका नहीं है अंक उसको निकालना है। ओके, अब यहाँ से आप देखिए कैसे इसको किया गया है, यानी कि एक सौ बानवे, एक सौ छियासी, एक सौ अस्सी, एक सौ चौहत्तर, यहाँ पर वाट का साइन है और इसके बाद एक सौ बासठ है। तो हमें बताना है कि वाट के स्थान पे क्या होगा। तो सबसे पहले सीरीज को समझना होगा कि ये सीरीज किस तरह से की गई है। तो हमें सीरीज में ये ध्यान देना है कि क्या किया गया। तो अब आप देखिए कि सीरीज में अगर पहले में माइनस सिक्स हो रहा है, उसमें भी माइनस सिक्स हो रहा है और इसमें भी माइनस सिक्स हो रहा है, तो यहाँ पर भी माइनस सिक्स होगा। इतना करने के बाद यहाँ पर एक ध्यान देना होगा कि माइनस अगर सिक्स लिखते हैं तो एक सौ चौहत्तर माइनस सिक्स क्या होगा आपका, यानी कि एक सौ अड़सठ आएगा। लेकिन अगर इसमें से माइनस सिक्स करने के बाद क्या ये आपका आता है एक सौ बासठ, ओके आ जा रहा है, तो यानी कि ये राइट है, यानी कि यही सीरीज का जो क्रम चल रहा है, यानी कि यही राइट है कि माइनस सिक्स घटाया जा रहा है, तो आपका ऑप्शन बी राइट होगा। ओके, अब देख लेते हैं gk के प्रश्न को। gk का पहला प्रश्न आपका इस प्रकार है कि निम्नलिखित में से बुंदेलखंड के लोकप्रिय लोकगीत कौन सा है। बुंदेलखंड के बारे में पूछा जा रहा है कि लोकप्रिय लोकगीत कौन सा है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अल्लाह, ठीक है। यानी कि जो अल्लाह है, तो सबसे पहले आपको पता होगा कि बुंदेलखंड कहाँ पर है, तो बुंदेलखंड जो है कि मध्य प्रदेश में पड़ता है और अल्लाह जो है मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र के प्रचलित एक लोकप्रिय लोकगीत है। ओके, क्लियर है। अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट प्रश्न आपका साइंस से बनेगा, तो ये आपका इस प्रकार है कि एंटीबायोटिक पेनिसिलिन की खोज किसने की थी। ओके, तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, यानी कि आर्किमिडीज, सॉरी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। तो कब की थी, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928 में दुनिया का पहला एंटीबायोटिक बेंजाइलिन पेनिसिलिन की खोज की थी। ओके, और इन्हें इस काम के लिए यानी कि इस खोज के लिए 1945 में मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो ये एक प्रकार का बहुत ही अच्छा प्रश्न बनता है, तो एकदम वीवीआई बनता है। आप इसको अच्छे से याद करें कि पेनिसिलिन की जो खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी, कब की थी, 1928 ईस्वी में की थी और इन्हें पुरस्कार कब दिया गया था, तो 1945 में इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आगे देख लेते हैं, अगला प्रश्न आपका ये बनता है कि टीपू सुल्तान किस युद्ध में मारा गया और मैसूर पर अंग्रेजों का आधिपत्य स्थापित हो गया? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि आंग्ल मैसूर युद्ध का जो चौथा युद्ध हुआ था उसमें टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी और उसमें अंग्रेजों का आधिपत्य हो गया था। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था। तो ये सत्रह सौ अंठानवे में प्रारंभ हुआ था और सत्रह सौ निन्यानवे तक चला था, यानी कि कार्यकाल की बात करें तो सत्रह सौ अंठानवे से निन्यानवे तक इसका कार्यकाल रहा आंग्ल मैसूर युद्ध का, चतुर्थम युद्ध का। ओके, इस और इसी युद्ध में टीपू सुल्तान जो कि बुरी तरह से हार गया और इसी युद्ध में वो मारा गया। सत्रह सौ निन्यानवे में क्या हुआ कि श्रीरंगपट्टनम जो कि पहले मैसूर की राजधानी हुआ करती थी, आपको पता होगा कि कर्नाटक की पहले कर्नाटक को पहले मैसूर कहा जाता था और उस उस समय उसकी राजधानी जो थी वो श्रीरंगपट्टनम थी। ओके, जो कि मैसूर की राजधानी श्रीरंगपट्टनम थी, इस पर अंग्रेजों का कब्जा हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका ये बनता है कि प्रसिद्ध पुस्तक आनंद मठ की रचना रचयिता कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि बंकिम चंद्र चटर्जी जो है इस पुस्तक के यानी कि आनंद मठ के रचयिता हैं। और ये एक बहुत ही वीवीआई प्रश्न है। तो बात कर लेते हैं कि आनंद मठ जो है वो किस पर आधारित है। तो आनंद मठ जो है कि सन्यासी विद्रोह जब हुआ था उसी पर ये आधारित पुस्तक है और इस पुस्तक से ही यानी कि आनंद मठ से ही भारत का जो राष्ट्रगीत है वंदे मातरम लिया गया है। ओके, तो ये बहुत ही अच्छा प्रश्न बनता है, तो आप इसको अच्छे से याद रखें। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका ये है कि टिग्रिस नदी मुख्यतः कहाँ से होकर बहती है? टिग्रिस नदी मुख्यतः कहाँ से होकर बहती है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, यानी कि तुर्की इसका राइट आंसर है, तुर्की से होकर बहती है। टिग्रिस नदी जो है वो कि पूर्वी तुर्की में स्थित टारस पर्वत, किस पर्वत से? तो ये टा टारस पर्वत से, टारस पर्वत से निकलती है और ये इराक के दक्षिणी भाग पर स्थित बसरा के पास फरास की खाड़ी में मिल जाती है। तो ओके, और इसकी लंबाई कितनी होती है? तो इसकी लंबाई जो है आपका 1900 किलोमीटर, जो कि बहुत बड़ी लंबाई है। और ये नदी जो है सामान्यतः तुर्की, सीरिया और इराक से होकर बहती है, तीन देशों से होकर बहती है, तुर्की, सीरिया और इराक, तीनों देशों से होकर बहती है। लेकिन सबसे ज़्यादा इसका जो हिस्सा है वो आपका इराक में इसकी सर्वाधिक लंबाई है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। सॉरी, इसका राइट आंसर आपका इराक होना चाहिए था, मैंने गलती से बता दिया आपको तुर्की, सॉरी, इसका राइट आंसर इराक होगा। तुर्की, सीरिया और इराक से होकर बहती है, लेकिन सर्वाधिक इसकी जो लंबाई है इराक में, तो इसका राइट आंसर इराक होना चाहिए था, मैंने गलती से तुर्की बता दिया, सो सॉरी। अगला देख लेते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न आपका ये बनता है कि दक्षिण का उद्यान कहलाता है, दक्षिण का जो उद्यान है किसको कहते हैं? तो दक्षिण का उद्यान जो आपका राइट आंसर कावेरी होगा। कावेरी डेल्टा जो है दक्षिण का उद्यान कहलाती है। सबसे पहले हम लोग को जानना होगा क्यों कहलाती है। तो कावेरी जो है, कावेरी नदी का अंत जो होता है बंगाल की खाड़ी में होता है, ये बात हम सभी जानते हैं। और बंगाल की खाड़ी में ये गिरने से पहले क्या करती है कि कावेरी डेल्टा का निर्माण करती है, यानी कि बंगाल की खाड़ी में ये जाने से पहले, गिरने से पहले कावेरी डेल्टा का निर्माण करती है, जो कि तमिलनाडु के तंजावुर ज़िले में पड़ता है। जो कावेरी डेल्टा है वो तमिलनाडु के तंजावुर ज़िले में पड़ता है और तंजावुर ज़िला जो है अत्यंत उपजाऊ ज़िला है और अतः इसी कारण से इसको दक्षिण का उद्यान यानी कि गार्डन ऑफ साउथ के नाम से जाना जाता है। तो ये एक प्रकार का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनता है। अगला प्रश्न अब आपका होगा जो करंट अफेयर से होगा, तो देख लेते हैं। जो कि पहला प्रश्न आपका करंट अफेयर से ये बनता है कि भारत का पहला गौ अभ्यारण्य यानी कि कामधेनु गौ अभ्यारण्य अवस्थित है, किस राज्य में अवस्थित है? ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार है। इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन डी यानी कि मध्य प्रदेश में स्थित है। भारत का पहला गौ अभ्यारण्य जो कि गायों के लिए अभ्यारण्य है वो मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न आपका ये बनता है कि खुले में शौच से मुक्त पूर्वोत्तर भारत का दूसरा राज्य कौन सा है? पूर्वोत्तर भारत का दूसरा राज्य, ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी कि अरुणाचल प्रदेश जो है आपका पूर्वोत्तर भारत का दूसरा राज्य जो कि खुले से खुले में शौच मुक्त घोषित हो गया। तो पहला कौन था? तो पहला यहाँ पर आपका सिक्किम था। सिक्किम जो है कि भारत का पहला राज्य भी है और पूर्वोत्तर भारत का पहला राज्य भी है, यानी कि दोनों तरफ से ये पहला बनता है। और दूसरी कौन सी हुई थी, यानी कि भारत की दूसरी जो राज्य है कि खुले में शौच मुक्त हुई थी, तो आपका हिमाचल प्रदेश आता है, ओके। और तीसरा की बात करें तो केरल हो गया, तीसरा आपका केरल होता है। तो ये तीन है आपके जो बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न जो कि सबसे महत्वपूर्ण और आपको कुछ आज नया सीखने को इसमें मौका मिलेगा। अगला प्रश्न आपका ये है कि टाइगर शार्क की संज्ञा किसे दी जाती है, यानी कि नौसेना की कौन सी जो कि पनडुब्बी है जिसको टाइगर शार्क के नाम से जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा option A, I N S Kalvari जो है, कलवरी, इसको टाइगर शार्क की संज्ञा दी गई है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि इसको क्यों ऐसा नाम दिया गया है। तो भारतीय नौसेना में डीजल से चलने वाली पनडुब्बी I N S Kalvari को शामिल 2014 में किया गया, सॉरी 2017 में किया गया था, इसको 2017 में शामिल किया गया था। और इसे मंझगांव डॉक लिमिटेड की कौन बनाया है, मंझगांव डॉक लिमिटेड के द्वारा बनाया गया। I N S Kalvari को समंदर में भारत का नया शार्क कहा जा रहा है। क्यों कहा जा रहा है आगे आपको पता चलेगा। जैसे समुद्र में शार्क अपने शिकार को, ठीक है, जैसे कि समुद्र में शार्क अपने शिकार को बिना खबर लगे दबोच लेती है, उसी प्रकार की ये जो I N S Kalvari है अपने दुश्मनों को क्या करती है कि उनको पता लगने से पहले उनको तबाह कर देती है। और इसकी ताकत की वजह से इसको नाम जो है कि कलवरी रखा गया है। और कलवरी का जो मतलब होता है मलयालम में टाइगर शार्क कहा जाता है, ओके।
तो इसलिए इसका नाम टाइगर शार्क रखा गया। तो एक प्रकार का ये बहुत ही अच्छा प्रश्न बनता है। तो दोस्तों आई होप कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी हमारे द्वारा डाली गई डेली न्यू वीडियोज़ की जानकारी मिलती रहे और उन्हें कुछ नया सीखने को मौका मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning. जय हिंद, जय भारत।